चौदह घंटे आपने कह दिया, लेकिन प्रोडक्टिविटी के मैटर में वो कितना केपेबल है? क्या उसको ट्रेनिंग मिली है चौदह घंटे काम करने के लिए?
कहीं ऐसा तो नहीं है कि वो किसी मजबूरी में अभी तो कर रहे हैं because boss का प्रेशर है या लीडरशिप का प्रेशर है, लेकिन साथ साथ उनके रेज्यूमेज अपडेटेड हैं पोर्टल्स पे in order to seek another job.
हम्म।
China में नाइन नाइन सिक्स चलता है, nine A M to nine P M, six days a week.
हम्म।
अब हम इतना देख लेते हैं और उसकी प्रोडक्टिविटी की बात करते हैं और उसको रेप्लिकेट करने के लिए अपनी कंट्री में बात करते हैं, लेकिन हम ये भूल जाते हैं कि वहाँ कितने प्रोटेस्ट चल रहे हैं इसके पीछे, that people are not happy with this.
हम्म। हम्म।
तो उसकी बात कौन करेगा?
हम्म।
हम प्रोडक्टिविटी की बात यहाँ पर नहीं कर रहे हैं, हम straight off number of hours की बात कर रहे हैं। Productivity is a function of your circumstances in so many cases. और जहाँ आपका ऑफिस है, specially in the bigger cities, वो एक बहुत बड़ा फैक्टर होता है in terms of number of hours जो आपके पूरे दिन में जाते हैं। तो वो कॉस्ट आप कैसे पे करते हैं?
तो आपके personal life के लिए मतलब there is no space at all, तो आपको पर आवर के बेसिस पे पैसा देना पड़ेगा ओवर टाइम का।
हम्म, हम्म।
तो इतने
ओवर टाइम और डबल टाइम भी एक कॉन्सेप्ट होता है, मतलब ओवर टाइम भी एक लिमिट तक ही आप करा सकते हैं, उसके भी बियॉन्ड जा रहे हैं तो वहाँ पर आपको डबल टाइम मिलेगा, यानी जो आपका आवरली रेट है वो डबल करके मिलेगा।
अच्छा। हम्म। तो ये स्टेटमेंट ही गलत है।
यार ये वेस्टर्न का ही मैं तुम्हें चलो ब्रेक डाउन करके समझा देता हूँ पहले।
My request is that our youngsters must say, this is my country. I want to work 70 hours a week.
कुछ समझ में आया आपको? हाँ हाँ, आपसे ही बात कर रहा हूं। क्या कर रहे हैं आप लाइफ के साथ अपनी? ये चालीस पचास घंटे काम करके आप सोच रहे हैं आप इस देश को बदल देंगे? अपनी जिंदगी को भी नहीं बदल सकते आप। अरे अस्सी से सौ घंटे काम करिए, अस्सी से सौ घंटे आप काम करेंगे तब ये देश बदलेगा। और क्या मतलब, क्या फैमिली, क्या पैशन, कुछ नहीं। फैमिली को टाइम देकर आज तक आपको मिला क्या है? भाई आप फैमिली के साथ सिनेमा हॉल गए, कितनी मूवीज देखी, मूवीज देख के क्या कर लिया? या अरे डॉक्टर के पास जाना है, कहीं पेरेंट टीचर्स मीटिंग में जाना है, ये तो भाई और दूसरे लोग भी फैमिली के कर सकते हैं। आप केवल काम करिए, छह घंटे सोइए, अट्ठारह घंटे आपको काम करना पड़ेगा। देखिए उसके बाद ही ये देश बदल पाएगा। खैर, सार्काज्म्स एक तरफ, लेकिन एक स्टेटमेंट आया था आज से कुछ ही टाइम पहले narayanmurthy जी का, जिसमें उन्होंने कहा था कि इस देश को अगर आगे बढ़ना है तो हर इंसान को कम से कम सत्तर घंटे काम करना पड़ेगा। अब इसका मतलब यह हुआ कि अगर वो सातों दिन काम कर रहा है तो उसको दस घंटे काम करना होगा, मतलब सुबह नौ बजे से शाम के सात बजे तक। और अगर वो पांच दिन काम कर रहा है, मतलब मंडे टू फ्राइडे, तो उसे चौदह घंटे काम करना पड़ेगा, मतलब सुबह नौ बजे से रात के ग्यारह बजे तक, तब जाकर ये देश बदलेगा। तो अभिषेक, क्या आपका मानना है इस टॉपिक के ऊपर? क्या समझते हो ये स्टेटमेंट सही है, जस्टिफाइड है और हम सबको इसका पालन करना चाहिए, या थोड़ा सा with a pinch of salt इस बात को लेनी चाहिए?
हाँ नहीं <laughs> आ, देखो ये स्टेटमेंट आया किससे, ये समझना बहुत जरूरी है। एनआरएन जो है, narayanmurthy जो है, वो इस देश के कुछ चंद अचीवर्स में से एक है हु आर लिविंग, राइट। और उनकी बात को यूँ ही नहीं टाला जा सकता। उनकी बात में अगर उन्होंने कोई बात कही है तो जरूर उसके कुछ मायने हैं। आ, लेकिन ये सेंटेंस जो आया या जो स्टेटमेंट पूरा आया उनके किसी एक Podcast में, मेरा मानना है कि ये सेंटेंस अपने आप में ही अधूरा है। इस सेंटेंस को उन्होंने एक सिंगल डायमेंशन में बोला है एंड आई कैन अंडरस्टैंड कि उन्होंने ऐसा क्यों बोला है और उस, उनका तात्पर्य क्या था, उनका मतलब क्या था। आ, लेकिन ये ऑब्वियसली ये बहुत सारे एंगल्स इसके हैं, बहुत सारे रिलेटेड एस्पेक्ट्स भी इसके हैं जिसके बारे में हमें सोचना पड़ेगा, बात करनी पड़ेगी और तब ये समझना पड़ेगा कि अगर 70 घंटे हम एक हफ्ते में काम करने की बात कर रहे हैं तो ये किसके लिए है, क्या ये सबके लिए है? Is this a blanket statement that applies to everybody and anybody, या फिर इसके कुछ मायने हैं? तो उसको हम समझते हैं पहले तो। देखिए, narayanmurthy जो है वो उनके कॉन्ट्रीब्यूशंस जो हैं इस कंट्री के लिए या इकोनॉमी के लिए वो अनक्वेश्चनेबल है। ऑब्वियसली उन्होंने बहुत काम किया है, उनकी खुद की भी हम्बल बिगिनिंग्स थी और वहाँ से उठ के और मेरे ख्याल से 2 से 3 डेकेड्स के अंदर इतना बड़ा मैसिव एम्पायर खड़ा कर देना infosys जैसा, वो कोई साधारण बात नहीं है। तो यहीं से उनके स्टेटमेंट की जो रेलेवेंस है वो हमें समझनी चाहिए। उन, उनका कहना है कि आप अगर देश को आगे ले जाना चाहते हैं तो 70 घंटे का आपको कमिटमेंट देना पड़ेगा। लेकिन कई लोग तो ऐसे हैं जो ऑलरेडी 70 घंटे काम कर रहे हैं। भाई अलग-अलग इंडस्ट्रीज में अलग-अलग तरीके के लोग हैं, उनकी अलग-अलग तरीके की प्रोफाइल्स हैं, कुछ नॉलेज वर्कर्स हैं, कुछ लेबरर्स हैं। तो क्या ये 70 घंटे का जो एक फिलॉसफी है ये सब पे अप्लाई होती है? बिल्कुल भी नहीं होती है। तो कहां-कहां ये अप्लाई होती है? अच्छा, अलावा उसके मदर्स हैं, जैसे कि आपने देखा है, हमने देखा है, अपने सबके घरों में हमने देखा है कि एक माँ जो है, एक एवरेज मिडिल क्लास फैमिली में जो एक माँ है, वो बच्चे को जन्म देने से लेकर और जब तक बच्चा 18, 20, 21 साल का नहीं हो जाता, रेडी टू लॉन्च, तब तक माँ जो है वो फुल टाइम काम करती है। वो भी एक job है, ठीक है। और वो तो ऐसी job है जिसमें ना ही तो उसको कोई छुट्टी मिलती है कभी, ना ही उसको उतनी अप्रिसिएशन मिलती है जितनी मिलनी चाहिए। वहाँ तो अनलिमिटेड आवर्स चल रहे हैं।
तो क्या वो देश की सेवा नहीं कर रही है?
हम्म।
भाई उस माँ का लाल जो है या उस माँ की जो बेटी है वो कल देश का नाम आगे बढ़ाएगी।
हम्म। हम्म।
तो हम इसको ऐसे भी देख सकते हैं।
हम्म।
तो देखने के तो बहुत सारे तरीके हो सकते हैं, बहुत सारे नजरिए हो सकते हैं, लेकिन अगर बात सिर्फ आईटी इंडस्ट्री की हो रही है तो वहां पर इसके कुछ नुएंसेस हमें आज डिस्कस करने चाहिए कि ये सत्तर घंटे किसके लिए हैं।
हाँ। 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 हम्म। नहीं देखो, सबसे बड़ा फ्लॉ जो मुझे ये लगा इस पूरे स्टेटमेंट का, वो ये था कि सत्तर घंटे जो आप डिफाइन कर रहे हैं वो किस इंडस्ट्री के लिए?
बिल्कुल।
भाई आप देखिए ऐसी भी इंडस्ट्रीज हैं जहां पर आपका इतना लेबर इंटेंसिव काम नहीं है, आप एक एसी ऑफिस में बैठे हुए हैं, ठीक है, गर्म टेम्परेचर है, लेकिन आप अपना कंफर्टेबल हैं, आपने एक आवाज़ लगाई और कॉफ़ी आपके डेस्क पे आ गई।
बिल्कुल।
ऐसे एनवायरनमेंट में हो सकता है कि कोई इंसान चौदह घंटे रोज पूरी जिंदगी काम करने के लिए राजी हो जाए।
हम्म।
लेकिन अगर हम देखें जो ऑप्टिमल working hours हैं वो हैं आठ घंटे के, है ना, nine to five.
हम्म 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 बिल्कुल।
Nine to five अगर एक ऑप्टिमली एक आवर्स बने हैं तो चाहे वो बैंक हो, चाहे वो कोई मेडिसिन कोई इंडस्ट्री हो, चाहे उसकी कोई फैक्ट्री हो, चाहे आप देखिए कोई लेबर इंडस्ट्री हो, उनकी भी हर जगह पर एक रहता है कि आठ घंटे नॉमिनल एक working hours होते हैं।
बिल्कुल।
अब आप एक एग्जाम्पल लिए कि कोई कहीं पर कोई मेट्रो बन रही है, ठीक है, अंडरग्राउंड डिगिंग उसकी चल रही है, एक टनल बन रहा है अंडरग्राउंड, तो क्या आप एक्सपेक्ट करते हैं कि वहां पे जो एक आदमी ड्रिल चला रहा है, मतलब मैनुअली एक आदमी को खड़ा होना है और वहां पे ड्रिल पे कोई पत्थर तोड़ने हैं, तो आप क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि जो हार्डली आठ घंटे वो आदमी खड़ा रह सकता है, वो और छह घंटे मतलब चौदह घंटे वो आदमी उसी ड्रिल मशीन पे खड़ा रहेगा?
जी। हम्म। ड्रिल मशीन। हम्म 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 बिल्कुल नहीं।
तो तो इसको जरूरत है उनको डिफाइन करने की। देखिए वो एक रिस्पॉन्सिबल बिजनेसमैन है, इस कंट्री के रिस्पेक्टेड बिजनेसमैन है, और वो ये भी जानते हैं कि अगर एक स्टेटमेंट उन्होंने ब्रॉडली बोला है तो उसको उनको थोड़ा कट डाउन करके डिफाइन भी करना पड़ेगा टू द लास्ट लेवल, ठीक है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
हर मतलब कहते हैं ना, एक ही डंडी से सबको नहीं हाँक सकते, है ना।
बिल्कुल। वन साइज फिट्स ऑल जिसको अंग्रेजी में कहा जाता है।
हाँ हाँ, वो चीज़ नहीं कर सकते। देखिए अलग अलग इंडस्ट्रीज हैं, उसमें अलग अलग चैलेंजेस हैं। तो अभिषेक, तुम्हारे हिसाब से अगर ये डिफाइन कर रहे हैं चौदह घंटे आ, काम करना, तो ये किस किस के लिए हो सकते हैं?
नहीं, चौदह ही नहीं, चौदह से और ज्यादा घंटे भी लोग काम करते हैं। और जैसा उन्होंने अपने रिसेंट इंटरव्यू में अभी कुछ दिन पहले ही कहा है कि, और थोड़ा मैं I was taken aback when I heard him say this, उन्होंने कहा कि मैं मुझसे अगर ज्यादा कोई सक्सेसफुल बंदा है वो आके अगर इस आर्ग्यूमेंट को रिफ्यूट करे तो मैं सुनने के लिए तैयार हूं, otherwise I stand by what I said.
हम्म। हम्म। हम्म।
तो आप समझिए जरा इसको, इसका मतलब ये हुआ कि आप ये एडवाइस भी उन्हीं लोगों को दे रहे हैं जिनकी एम्बिशन या जिनकी एस्पिरेशन उस लेवल का एक एम्पायर खड़ा करने की है। ना सिर्फ कि वो एंटरप्रेन्योर हो, बल्कि वो in so many ways industrialist हो।
हम्म।
तो उस लेवल की एम्बिशन रखने वाले लोगों के लिए ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है।
हम्म, हम्म,
मतलब मैं नहीं समझता हूं कि आप अगर एक बिजनेस आज खोलते हैं किसी छोटे लेवल पर और उसको स्केलेबल बनाने की आप एक एम्बिशन रखते हैं अपने अंदर, Thousands of crores, millions नहीं बिलियंस की बात करते हैं, वो खुद एक बिलियनियर हैं और वो भी आप लगभग दो डेकेड के अंदर अंदर करना चाहते हैं इसी लाइफ में, फर्स्ट जेन, इस बात को आप समझिए।
हम्म। Thousands of crores. हम्म, हम्म,
तो क्या आप 9 to 5 job में रह के वो सपना अपना कभी अचीव कर पाएंगे? आपको ये लाइफ तो कम पड़ेगी अगर 9 to 5 आप चलेंगे तो।
हम्म, हम्म।
वहां मैं बिल्कुल अग्री करता हूं उनके स्टेटमेंट से, और यही इस आर्ग्यूमेंट का सबसे बड़ा सवालिया निशान भी है। आप कह रहे हैं कि यूथ को ऐसा करना चाहिए, इन यूथ में से कितने लोग ऐसे हैं जिनकी ऐसी एम्बिशन होगी, इस लेवल की एम्बिशन होगी, है ना? तो अगर 80% लोग, मैं एक रैंडम आर्बिट्रेरी फिगर बोल रहा हूं, 80% लोग ये कहते हैं कि ना ही तो हमारी इतनी बड़ी एम्बिशन है और ना ही उसके लिए जो कॉस्ट पे करनी है, जिसके बारे में हम आगे अभी बात करेंगे, उसके लिए हम तैयार हैं।
हम्म,
तो फिर ये स्टेटमेंट रिफ्यूट किया जा सकता है बिल्कुल, और करा जाना चाहिए, क्योंकि the minute we talk about putting in 70 hours, we will have to do some calculation. हमें कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, जैसा तुमने अभी थोड़ा सा बताया। मैं मानता हूं आप इसको कैसे भी कैलकुलेट करके देख लीजिए, किसी भी तरीके से कैलकुलेट करके देख लीजिए, लेकिन जो एक एवरेज नंबर ऑफ आवर्स आपके पास बचते हैं सारे काम करने के बाद दिन में, वो होते हैं 12 आवर्स। अब इस 12 आवर्स में आप ये बाय the way ये वो आवर्स हैं जो आपके सोने और बाकी चीजों के अलावा हैं। इन 12 घंटे में आप 9 घंटे अगर काम कर रहे हैं, that leaves you only 3 hours in the entire day. अब इन 3 घंटों में Hasan, आदमी अपनी पर्सनल हाइजीन को भी टाइम देगा, आदमी खाना भी खाता है 3 टाइम, अगर उसका भी तुम एक 20 मिनट्स भी मान के चलो तो 1 घंटा तो यही हो गया, ठीक है, पर्सनल हाइजीन हो गई, फिर आपकी फैमिली भी है, फिर आपके फ्रेंड्स भी हैं, कुछ सोशल लाइफ भी आपकी है, है ना? तो कहां कहां, और हम बात करेंगे इसके बारे में आगे अभी, लेकिन पॉइंट ये है कि कहां कहां फिर आप उस 3 घंटे को एलोकेट कर सकते हैं। ये तब है जब आप 9 घंटा काम करते हैं। So we are talking about already a very packed schedule, और उसके बीच में फिर हम आते हैं और कहते हैं कि आप 14 घंटा काम करिए। किसके लिए करिए? आप करिए एक ऑर्गेनाइजेशन के लिए। टेक्निकली तो यही बात है। उसको आप जरूर एक स्पिन दे दीजिए कि देश की तरक्की होगी और उन्नति होगी, और वो कैसे होगी उस पर मुझे सवाल है कि ये कैसे ट्रांसलेट कैसे होती है ये देश की उन्नति में ये 14 घंटे का, है ना? और बहुत सारी चीजें हैं, बड़ी इंटरेस्टिंग चीजें आज हम डिस्कस करने वाले हैं, आप हमारे साथ बने रहिए, बड़ा इंटरेस्टिंग डिस्कशन है। और कमेंट्स में जरूर हमसे शेयर कीजिए आपके क्या ओपिनियंस हैं इस पे, तो उस पर भी हम चर्चा करेंगे। But coming back to the point, ये उन लोगों के लिए है जो सी स्वीट में होते हैं, फॉर एग्जांपल कॉर्पोरेट्स में हम बात करते हैं सी एच आर ओस की, सी ई ओस की, सी ओ ओस की, सी टी ओस की, है ना, बड़े-बड़े जो बिजनेस ओनर्स हैं, board of directors, people who are responsible to take an organisation in the direction जहां एक ऑर्गेनाइजेशन को जाना चाहिए in order to grow, in order to compete in that cut throat competition globally and so on and so forth. तो वहां पर तो ये चीज एप्लीकेबल है, लेकिन डाउन टू द, अ, जो एग्जीक्यूटिव आपका एक बंदा बैठा है, है ना, एक ट्रेनी आपने हायर किया है जिसके लिए आप बता रहे हैं कि यूथ के लिए है, तो वो मुझे लगता है कि बहुत ज्यादा ये, अ, कंट्रोवर्शियल एक स्टेटमेंट है। अलावा इसके आप इस बात को और समझिए जरा, आप एक इंसान हैं, मैं एक इंसान हूं, जो इस Podcast को हमारी ऑडियंस देख रही है, सब हम लोग इंसान हैं। आप किसी के भाई हैं अगर आप जेंटलमैन हैं, आप किसी की बहन है अगर आप एक लेडी हैं जो ये देख रही है, तो आप किसी की मां भी हैं, तो आप किसी के, अ, बाप हैं, आप किसी के बेटे हैं, आप किसी की बेटी हैं। तो इसका मतलब क्या है? आप इस लाइफ में आए हैं अलग-अलग रोल्स निभाने के लिए। हम एक समाज का हिस्सा हैं, we are a part of a society, और उस सोसाइटी में हर इंसान के मल्टीपल रोल्स होते हैं और उन मल्टीपल रोल्स पे उसको खरा उतरना पड़ता है। टाइम एंड अगेन आपकी परख होती है, अलग-अलग सर्कमस्टेंसेस में आपकी परख होती है, अलग-अलग सिचुएशंस में आपकी, चैलेंजेस में आपकी परख होती है, आपके कैरेक्टर में कितनी स्ट्रेंथ है उसकी परख होती है। तो आपको वो सारे रोल्स निभाने हैं। उन रोल्स को निभाने के लिए भी आपके पास 24 ही घंटे हैं। सबकी बात कर रहा हूं मैं, मतलब हमारी ही नहीं सभी की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है। बट अगर आप सिर्फ एक रोल को इतना ज्यादा टाइम दे देते हैं तो वो वहां तो ठीक है, फिर भी जैसा मैंने कहा कि आप कुछ इतना बड़ा करना चाहते हैं इस लाइफ में जो मतलब जन्मों जन्म तक याद रखा जाए, उतना बड़ा आप एक लैंडमार्क अचीव करना चाहते हैं, तो वहां तो ये बात फिर भी वैलिड है, जो कि अगेन मैंने कहा लेस देन 0.05% लोग होते हैं दुनिया में। लेकिन जो बाकी मेजॉरिटी ऑफ द लॉट है वो नहीं आइडेंटिफाई करता काम के साथ इतना, और अगर वो कर रहा है तो उसको ये भली भांति पता होना चाहिए, इसका आभास होना चाहिए कि कॉस्ट क्या पे कर रहा है वो।
हाँ, लोगों के लिए ज्यादातर ये है कि काम जो है वो बस टेबल पर खाना लाने के लिए एक प्रोसेस है।
हम्म, हम्म,
जो गया वो उसने काम किया और फिर उसने टेबल पे अपने खाना वो ले आया उस पैसों से।
हम्म।
लेकिन जरूरी नहीं है कि काम को लेके वो इतना ज्यादा पैशनेट हो कि वो सीधे आठ से और चौदह घंटे काम करने को राजी हो जाए।
नहीं देखिए, उसकी डिग्री भी है ना। मैं मानता हूं चलिए टेबल पे खाना लाने के और बहुत सारे तरीके भी हो सकते हैं, लेकिन आप एक सर्टेन you know work environment में खुद को, अपने आप को उस वर्क से आइडेंटिफाई करते हैं, ठीक है, which is by the way very important factor कि आप एक job में अपना हंड्रेड परसेंट तभी दे सकते हैं for a continued continued period of time जब आप उससे आइडेंटिफाई करते हैं, और वो आपके लिए टेबल पे खाना लाने से भी ज्यादा मायने रखता है in terms of your own upskilling, in terms of your own growth, learning, exposure and so on and so forth, ठीक है। लेकिन उसकी एक डिग्री होनी चाहिए। मतलब अगर हम ये कह रहे हैं कि अभी आप टेबल पे खाना लाना यहां है और सीधे इतना बड़ा एक एम्पायर खड़ा करना यहां है, तो या तो आप यहां रहिए या यहां आ जाइए, ऐसा नहीं हो सकता। कई लोग होते हैं जो बीच में कहीं you know हवर कर रहे होते हैं on a ten point scale, one ये है और टेन ये है, तो उसके बीच में कोई टू पे भी है, कोई फोर पे भी है, कोई एट पे भी है, कोई टेन पे भी है, ठीक है, जैसे खुद मूर्ति साहब खुद भी है। तो कहने का मतलब ये है कि सारे लोग एक जैसा नहीं सोचते हैं। तो जो हमने कुकी कटर अप्रोच की बात करते आए हैं हम, है ना, कुकी कटर अप्रोच इस चीज पे नहीं चल सकती है। इसके लिए हमें आइडेंटिफाई करने होंगे अपने कुछ ऐसे प्रोसेसेस जहां पर हम प्रोडक्टिविटी की बात करें। हम प्रोडक्टिविटी की बात यहां पर नहीं कर रहे हैं, हम straight off number of hours की बात कर रहे हैं। अगर एक आदमी चौदह घंटे ऑफिस में दे भी देता है, which by the way is a very regular affair in corporates, अगर आप अग्री करते हैं और आपकी job ऐसी है जहां पर आए दिन आप बारह से चौदह घंटा ऑफिस में हैं, आपको रहना पड़ रहा है, काम करना पड़ रहा है, तो जरूर कमेंट करके हमें बताइए। बट अलावा उसके एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट और भी है यार इसका, वो है बड़े शहरों में कम्यूट टू द ऑफिस. जहां आप रहते हैं और जहां आपका ऑफिस है, specially in the bigger cities, वो एक बहुत बड़ा फैक्टर होता है in terms of number of hours जो आपके पूरे दिन में जाते हैं।
तो मूर्ति जी तो कहते हैं उनको बीस मिनट लगते थे, छः बीस पे वो ऑफिस में होते थे, जबकि छः बजे उठना होता था उनको।
नहीं, ऐसे भी मैं लोग जानता हूं जिनको पांच मिनट भी नहीं लगते हैं, लेकिन वो मतलब जिस लेवल पे होते हैं, क्योंकि देखिए जहां पर बड़े-बड़े ऑफिसेज होते हैं, हर शहर की बात है, वहां उसके आसपास का जो रेजिडेंशियल एरिया होता है वो बहुत एक्सपेंसिव होता है to sort of rent out a flat और buy a flat if that is something you can do. तो मैं नहीं समझता हूं कि अस्सी परसेंट, नब्बे परसेंट लोग जो हैं वो उस एरिया को, उस विसिनिटी को अफोर्ड कर सकते हैं, तो उससे आपको थोड़ा दूर जाके रहना पड़ता है। तो वो कॉस्ट आप कैसे पे करते हैं? वो अपने टाइम से पे करते हैं। आप ऑफिस में कम्यूट जब आप करते हैं तो फॉर एग्जांपल मैं बैंगलोर में रहता हूं एंड कुछ एरियाज बैंगलोर के ऐसे हैं जो, and I don't say this as a point of criticism, I am just laying down pure plain unadulterated facts as is. ऐसी कई जगह हैं जहां पर दो या तीन किलोमीटर ट्रैवल करने के लिए you are putting in as many as forty-five minutes to an hour.
दो से तीन किलोमीटर के लिए। और मेरे साथ कई बार ऐसा हुआ है। बैंगलोर में जोक्स चलते हैं कि एक आदमी कार से जा रहा था और उसने अपने पड़ोसी को भागते हुए देखा, ऑफिस के लिए लेट हो रहा था, तो उसने उसको राइड ऑफर की और बोला कि चलिए मैं आज आपको छोड़ दूं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो कहता है कि आज नहीं, आज मैं थोड़ा जल्दी में हूं। मतलब वो पैदल जल्दी पहुंच जाएगा एज अपोज टू कि अगर वो उसकी कार में जाएगा। ठीक है, और ये फैक्ट भी है, कई ऐसे राउट्स हैं बैंगलोर में जहां पर ये फैक्ट है। और it's not just about Bangalore, it is about any big city for that matter.
हाँ, तो मेरे ख्याल से 20-30 साल पहले तो इतना ट्रैफिक वहाँ पे नहीं होता होगा।
बिल्कुल नहीं होता था। और फिर वही बात है, अभी उनके इंटरव्यू को हम डिकोड करेंगे जहां पर वो कह रहे हैं कि आ, मैं उस समय छह बजे उठ के और सिक्स ट्वेंटी पे ऑफिस होता था या समथिंग टू that effect. और देखिए उस समय एटीज नाइनटीज का जो एरा था, कितना उस समय ट्रैफिक हुआ करता था, कितना कंजेशन रोड्स पे था, है ना, कितने ऐसे ऑप्शंस थे जो आज लोगों के पास हैं या नहीं थे पहले।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो सब बातें बाद में हम करेंगे। तो देखिए ये बहुत जरूरी हो जाता है कि आप उस पर्टिकुलर विंडो को, टाइम विंडो को जो आप टू एंड फ्रो अपने ऑफिस से कम्यूट करते हैं, उसको भी इसमें जोड़िए। भाई अल्टीमेटली आप काम के लिए ही तो ट्रैवल कर रहे हैं, तो क्या वो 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 कहां पे फैक्टर इन होना चाहिए टाइम?
हम्म।
आप हमें बताइए वो टाइम जो आप ऑफिस में जाते हैं और आते हैं वो कहां फैक्टर इन होता है? क्या वो वर्क आवर्स में कैलकुलेट होना चाहिए? वो वो कहां फैक्टर इन होगा?
या पर्सनल आवर्स में।
या पर्सनल आवर्स में वो कैलकुलेट होना चाहिए?
हम्म।
क्या वो आपका पर्सनल टाइम है? ठीक है, उसमें भी देखिए देखिए बात वही है, प्रोडक्टिविटी की हम बात करते हैं, सी सुइट एग्जीक्यूटिव्स की, टॉप लेवल सीईओ सीएफओ की हम बात कर रहे हैं।
हम्म, शॉपर ड्रिवन कार्स में घूमते हैं।
देखिए शॉफर ड्रिवन कार्स होती हैं उनकी, पीछे आराम से बैठ के उनकी प्रोडक्टिविटी चालू है। उन्होंने अपना लैपटॉप खोल लिया, फोन पे ईमेल्स चल रहे हैं, कॉल्स चल रही हैं, मीटिंग्स चल रही हैं, वीडियो मीटिंग्स चल रही हैं, एंड सो ऑन, राइट। लेकिन एक आम आदमी को बस में लटक के ऑफिस जाना है, फॉर एग्जाम्पल,
कुछ लोग तो तीन तीन मोड्स बदलते हैं।
तीन तीन मोड्स बदलते हैं, मेट्रोज बदलते हैं और कैसे कैसे करके ट्रैफिक में फंस के और तब वो ऑफिस पहुंच रहे हैं।
हम्म।
तो क्या ये चीजें सेम हो गई? देखिए 24 आवर्स आपके पास भी है, इस बात को समझिए, 24 आवर्स सभी के पास है, लेकिन क्या उस 24 आवर्स का एक्सपीरियंस जो है वो सबका सेम है?
हम्म। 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 नहीं हो सकता।
बिल्कुल भी नहीं है और ना हो सकता है। वो आपका you know the the productivity is a function of your circumstances in so many cases. कई बार आपकी परिस्थितियां ऐसी हैं कि आपको वो प्रोडक्टिविटी चाह के भी आप नहीं ला सकते उन आवर्स में। So therefore it is only fair, ये जो हमारे इंडिया में 48 आवर्स का जो वर्क वीक बनाया गया है वो अपने आप में बहुत सारी चीजें सोचकर ही बनाया गया है, है ना। इसमें आपके लिए personal life के लिए भी टाइम है, फैमिली के लिए भी टाइम है और काम के लिए भी। अगर आप अच्छा एक you know focused तरीके से काम करते हैं तो आप प्रोडक्टिविटी एस्टैब्लिश बिल्कुल कर सकते हैं।
हम्म। हम्म। अभिषेक, अ, मैं ये समझता हूँ कि अ, जो लाइफ है ना उसका एक बैलेंस में होना बहुत ज़रूरी है।
बिल्कुल।
और आप देखिए हर एक चीज़ इस पूरी यूनिवर्स में, ठीक है, ये ब्रह्मांड की जो रचना हुई है इतने बैलेंस में हुई है।
हम्म।
दिन है तो रात है, ठीक है, सर्दी है तो गर्मी है, अ, कहीं पे दुख है तो कहीं पे सुख है।
बिल्कुल।
तो आप ये देखिए कहीं पर अगर professional life है तो कहीं आपको तवज्जो अपनी personal life को भी देनी पड़ेगी, है ना।
बिल्कुल देनी पड़ेगी।
आप ये सोचिए कि भाई एक इतनी रोबोटिक लाइफ हो जाए कि हस्बैंड जो है वो बस काम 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 करे और वाइफ जो है वो बस बिल्कुल ही एकदम सबमिटेड और हाँ ठीक है मेरा हस्बैंड तो काम करता है, personal life चलो ज़ीरो है हमारी तो कोई बात नहीं, हम समझ जाएंगे। जो कि एक्चुअली एक स्टेटमेंट दिया है sudha murthy जी ने।
हम्म।
उन्होंने ये कहा है कि बहुत अर्ली लाइफ में मैं समझ गई थी कि हमें पर्सनल बहुत ज़्यादा टाइम नहीं मिलने वाला है।
अच्छा।
तो हाँ, तो उसके बाद फिर यह है कि मैंने अपने आप को, अपने मन को मना लिया।
यार ये स्टेटमेंट सुन लेते हैं जरा।
हाँ।
For a period of time, I realized a person like Murthy, who eats, breathes, drinks Infosys, cannot spare any time for us, for the family. It is like a tapas. In olden days, Rishi used to go sit in a forest and do tapas. Today, you can sit in Electronic City and do tapas. The result of that tapas is Infosys. A son of a school teacher can build an empire like Infosys in one's lifetime of 30, in 30 years. It's not a joke. That means the person should be dedicated his entire life for that, dreaming about it, talking about it. Then what is his wife's duty? Expecting him, you have to take me out for a movie, you take me out for a sari, birthday, you take me out for this. None of them are possible in his life. So accept a person as he is. That is what I tell women. Accept your husband what he is.
तो आप ये देखिए, ठीक है, एक सपोर्टिव नेचर रहा, इन्होंने बहुत अच्छा किया, अपने हस्बैंड को सपोर्ट किया, लेकिन क्या ये सिनेरियो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि इंडिया में अक्रॉस सो मेनी सिटीज, कितने शहर हैं, कितने कस्बे हैं, ठीक है, हर शहर में हर आदमी, हर इंसान, हर फैमिली के अंदर यही एक एनवायरनमेंट होगा कि हाँ मेरा हस्बैंड भी काम करे और भाई मैं तो ठीक है घर बैठी रहूंगी, बच्चे देखूंगी, या मैं भी एक job लगा लेती हूँ, काम कर लेती हूँ।
हम्म। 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 नहीं। नहीं होना भी नहीं चाहिए, बड़ा रिग्रेसिव हो जाएगा ऐसे तो।
हाँ, नहीं, बहुत देखिए सब्जेक्टिव मैटर है ये।
हाँ।
भाई मेरी मेरी महत्वाकांक्षाएं अलग हैं, मेरी एक्सपेक्टेशन अलग है, ठीक है।
बिल्कुल। हम्म।
एक लेडी ये सोचेगी कि हाँ भाई मेरा हस्बैंड प्रोफेशनली अच्छा करे, मैं बस यही चाहती हूँ।
हाँ।
दूसरी ये सोचेगी कि नहीं यार प्रोफेशनल हमारे लिए इतना वो नहीं है, दाल रोटी चल रही है कोई बात नहीं, लेकिन फैमिली खुशहाल होनी कि हस्बैंड जो है वो बच्चों को टाइम दे, है ना, शाम को आए तो भाई हमें बाहर भी ले जाए कुछ टाइम, हाँ मुझे भी टाइम दे, शॉपिंग कराए, सिनेमा हॉल ले जाए, मूवीज दिखाए, जो कि एक महत्वाकांक्षा होती है किसी भी एक फैमिली की, एक कंप्लीट फैमिली की।
बिल्कुल। बिल्कुल। मुझे भी टाइम दे। बिल्कुल। हाँ बिल्कुल।
तो आप ये देखिए personal life क्या इंसान जीरो कर ले, ये तो उस तरह की एक सोच हो गई।
हम्म हम्म।
और ये भी है कि भाई आप किसी भी अपनी हॉबी को, भी इंसान के पैशंस भी होते हैं, किसी का रीडिंग है, कोई गिटार बजा रहा है, कोई गाने गा रहा है, कोई गाने सुन रहा है, कोई फ्री टाइम में न्यूज़ देख लेता है, कोई बैठ के ओटीटी पे मूवीज देख रहा है।
हम्म। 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 बिल्कुल। हम्म।
तो आपके personal life के लिए मतलब there is no space at all.
हम्म हम्म
तो इस तरह की सोच देखिए मैं इतना सपोर्ट नहीं कर सकता हूं, मैं इमेजिन ही नहीं कर सकता हूं कि पूरा इंडिया रातों रात बस एक स्टेटमेंट सुन के और वो शुरू हो जाएगा काम करना।
हम्म हम्म हाँ। नहीं, इसमें देश आगे बढ़ेगा वाला जो एक एंगल है ना, वो मुझे लगता है थोड़ा सा मिसप्लेस्ड है। Because देश देखिए आगे कब बढ़ता है। देश आगे तब बढ़ता है जब माइक्रो लेवल पे लोग प्रोडक्टिव होते हैं और खुश भी होते हैं। ठीक है? हैप्पीनेस इंडेक्स एक चीज होती है, उसमें इंडिया की जो रैंकिंग है, और बड़े दुख के साथ मुझे ये बताना पड़ रहा है for those who don't know, हमारी रैंक है 126। ठीक है, बड़ी बात यह नहीं है, बड़ी बात यह है कि 126 आउट ऑफ 146 है।
आउट ऑफ
तो मतलब हम ऑलमोस्ट रॉक बॉटम पे टच कर ही रहे हैं।
लास्ट ट्वेंटी में है एक तरह से।
हैप्पीनेस इंडेक्स है ये, इस पे 126 रैंक होने का मतलब यह है that we are miserable, we not happy, that we are facing mental health issues.
हम्म। hmm.
Who will talk about that? एक कंट्री अगर अपने फाइनेंसेस में, that is right, economy में इतना ज्यादा बूस्ट हो जाती है कि वो नंबर वन टू थ्री पे आ जाती है, जैसा एनआरएन अपने स्टेटमेंट में इंटेंड कर रहे हैं, बता रहे हैं, इंप्लाई कर रहे हैं, लेकिन वो हैप्पीनेस इंडेक्स में बिल्कुल रॉक बॉटम पे टच कर रही है।
हम्म।
तो आप समझ पा रहे हैं, मतलब ऐसी एक so called success, financial success, economical success is coming at a cost of people's wellbeing, basic wellbeing जो उनका अधिकार है, उनका राइट है।
हम्म।
तो क्या एक ऐसी नेशन हम बनाने की तैयारी कर रहे हैं जहां पर एवरीथिंग बिकम्स रोबोटिक, जहां पर इमोशंस का कोई रोल ना हो या बहुत मिनिमम रोल हो, जहां पर रिलेशनशिप्स की कोई पूछ ना हो, जहां पर रिलेशनशिप्स की कोई वैल्यू ना हो, है ना?
हम्म।
We are talking about Japan, we are talking about China. मतलब Japan is no country to follow, मैं नहीं मानता हूं। जापान में आप देखिए, क्या सिर्फ इसको एक एंगल से देखा जा सकता है या देखा जाना चाहिए भी? किसी भी चीज को आप एक एंगल से कैसे देख सकते हैं? आप समझिए कि एक ब्रिज कंस्ट्रक्ट करना है किसी एक ऐसी रोड पे जो बहुत कंजेस्टेड रहती है ट्रैफिक से, फॉर एग्जांपल, तो उसका एक तरीका तो यह हो सकता है कि आप यहां से लेके पॉइंट ए से पॉइंट बी तक एक ब्रिज बना दीजिए।
ब्रिज बन जाएगा तो कारें जो हैं, जो बड़े व्हीकल्स हैं वो ऊपर से जाएंगे और नीचे वाली रोड भी हो जाएगी, और आपने एक ही सेम सरफेस एरिया में दो लेवल्स बना दी और वहां पर चीजें हो रही हैं। तो एक तरीका तो ये हो गया कि आप ब्रिज बना दीजिए, प्रोजेक्ट पास हो जाएगा। लेकिन दूसरा एस्पेक्ट इसका ये है कि वो ब्रिज वहां बनने के लिए हमारी कॉस्ट क्या है, and cost not just in terms of money but also वो जगह कैसी है, उसके आसपास कितने रेजिडेंशियल इलाके बसे हुए हैं, कितने खेत खलियान हैं, है ना, कितने वहां पर कोई हॉस्पिटल तो नहीं है, कुछ नहीं है। मतलब आप ये देखेंगे कि ये डिसरप्शन क्या क्रिएट करेगा और फिर उस डिसरप्शन को कॉम्पेंसेट करने के लिए आप कुछ और दूसरी नीतियां लेकर आएंगे। यही होता है ना सारी गवर्नमेंट स्कीम्स में। तो देश के इंफ्रास्ट्रक्चर को आगे ले जाने के लिए आपने एक स्टेप लिया और उसी के साथ साथ आपने उसके रिलेटेड एस्पेक्ट्स जो हैं, जो कहीं ना कहीं कुछ रिलेटेड फ्रीक्वेंसीज जो डिस्टर्ब होंगी, उसके लिए भी आपने कुछ प्लानिंग कर ली। ठीक उसी तरह जब आप ऐसी बात बोलते हैं कि 70 आवर्स का वर्क वीक जो है वो सबको करना चाहिए देश को आगे बढ़ाने के लिए, तो उसके रिलेटेड एस्पेक्ट्स की बात कौन करेगा? और इसीलिए मैं बार बार ये कह रहा हूं कि आप इसको एक सिंगल लेंस से, सिंगल डायमेंशन में नहीं देख सकते हैं। इसके अलावा अपने लेटेस्ट interview में उनसे जो होस्ट हैं उन्होंने पूछा कि इतना बैकलैश आपके स्टेटमेंट पे आया तो आपका क्या स्टैंड है? और वो कहते हैं कि मेरे कई फ्रेंड्स जो हैं वेस्टर्न जो कंट्रीज के मेरे फ्रेंड्स हैं, उन्होंने इस चीज की सराहना की है, that they have praised and they have agreed to what I have said कि इंडिया को आगे ले जाने के लिए ये 70 घंटे हर किसी को देने चाहिए काम पे हफ्ते में। अब आप आयरनी देखिए, ये एडवाइजरी वो जो जारी कर रहे हैं एक तरीके से वो कर रहे हैं इंडियंस के लिए, इंडियन मार्केट के लिए, इंडियन लोगों के लिए, इंडियन एम्प्लॉइज के लिए, इंडियन ऑर्गेनाइजेशंस के लिए। लेकिन वैलिडेशन कहां से सीक कर रहे हैं? वेस्टर्नर्स से। चलिए, इंडिया में भी कई लोगों ने, भावेश हैं और एक दो लोग हैं जिन्होंने इस चीज को सपोर्ट भी किया है, ठीक है। तो अगेन वो कौन से लेवल के लोग हैं? वो CEO, CFOs, owners, you know, board of directors वाले जो लोग हैं, वही अगेन वही बात है, ये वो लोग तो इसको वैलिडेट करेंगे, लेकिन ग्राउंड लेवल पे जो आदमी काम कर रहा है, what is in it for him? आप टेबल पर उसके लिए क्या ला रहे हैं? क्या उसके लिए कोई रिवॉर्ड है? क्या उसकी सैलरी में आपको इंक्रीमेंट की बात कर रहे हैं जो करस्पॉन्डिंग इंक्रीमेंट होना चाहिए? सो फॉर एग्जाम्पल, अगर 40 घंटे एक तय लिमिट है काम करने की, स्टिपुलेटेड लिमिट है, उसको आपने 70 आवर्स कर दिया, ठीक है, तो ये हो गया लगभग 80% आपने वर्कलोड उसका बढ़ा दिया, ठीक है, अगर मेरी मैथ सही है तो। अब इसके बाद सैलरी जो है वो कितना परसेंट बढ़ा रहे हैं आप, corresponding to that 80% of that work, वो कितना बढ़ा रहे हैं? या कहीं आप ये कह रहे हैं कि वो फॉर the same salary जो in many cases already below market paid होते हैं लोग, जनरली स्पीकिंग, कुछ इंडस्ट्रीज बहुत अच्छा पे करती हैं लेकिन ज्यादातर इंडस्ट्रीज नहीं करती हैं, और उन इंडस्ट्रीज में भी कुछ कंपनीज नहीं करती हैं जो अच्छी वेल पेइंग इंडस्ट्री है, उसमें भी you know there is a you know kitty of all kinds of organizations that are good paymasters, that are great paymasters, and then there are the ones जो अच्छे पे मास्टर्स नहीं होते हैं।
हम्म।
And normally great paymasters वो वाली कंपनीज को क्रैक करने के लिए बहुत आपको uh, मेहनत चाहिए होती है, स्किल्स चाहिए होती हैं, many rounds of interviews, and that's a story for another day. लेकिन वहां पर आप नहीं पहुंच सकते हैं, तो आप कहां पहुंचेंगे? जहां पर या तो मीडियोक्रिटी है इन टर्म्स ऑफ पे, या फिर वो less than average, less than the market
हम्म। hmm.
slab जो है वो पे करती हैं।
हम्म।
तो वहां अगर आप चले जाते हैं तो आप ऑलरेडी अंडरपेड हैं, और अगर आप ऑलरेडी अंडरपेड हैं, पेमेंट आपका है 80% of what you should get for example, और अब आपका काम 80% और बढ़ गया, तो मतलब देख रहे हो डिस्पैरिटी कितनी ज्यादा है इसमें।
हम्म। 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 बहुत बड़ी। और जो ये स्टेटमेंट एक दे रहे हैं मूर्ति जी कि मेरे वेस्टर्न फ्रेंड्स जो हैं उनसे उन्होंने वैलिडेट कर दिया है और उनसे अप्रूवल मिल गया है स्टेटमेंट का, बल्कि उन्होंने सराहना की है, अप्लॉज किया है मेरे इस, इस, इस स्टेटमेंट को, तो वो तो वैसे भी करेंगे।
तो करेंगे ही, बिल्कुल।
और अगर वेस्टर्न लोगों की बात की जाए तो वहाँ पे तो लॉज हैं, यूएस में फॉर एग्जांपल वहाँ पे federal FSLA है जो कि ये कहता है कि आपके वीक में 40 आवर्स से ऊपर नहीं होने चाहिए, और अगर हो रहे हैं तो आपको पर आवर के बेसिस पे पैसा देना पड़ेगा ओवर टाइम का।
हाँ। हम्म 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 ओवर टाइम और डबल टाइम भी एक कॉन्सेप्ट होता है, मतलब ओवर टाइम भी एक लिमिट तक ही आप करा सकते हैं, उसके भी बियॉन्ड जा रहे हैं, and there are times when you have deliverables in the projects and what have you, तो वहां पर आपको डबल टाइम मिलेगा, यानी जो आपका आवरली रेट है वो डबल करके मिलेगा।
तो इतने अच्छा। हम्म। हम्म हम्म।
अच्छा, एक खास point, speaking of hourly rate, देखिए जितनी भी आईटी आउटसोर्सिंग फर्म्स हैं, जैसे मूर्ति साहब की भी एक है, वो अपने क्लाइंट्स को बिल करते हैं आवरली, and of course in US dollars, in in UK pounds and you know all those currencies जो इंडिया से कोई सौ गुना ज्यादा स्ट्रांग है, कोई सत्तर गुना ज्यादा स्ट्रांग है, and so on and so forth.
हम्म। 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 अच्छा। hmm. हम्म हम्म।
लेकिन यहां पर सैलरी दी जाती है महीने की,
हम्म।
ठीक है, सैलरी अपने आप में कितनी at par with the market है वो हमने बात करी ली ऑलरेडी।
हम्म।
तो आप देखिए हर लेवल पे ये स्टेटमेंट जो है वो क्वेश्चनेबल है।
हम्म।
आप उनको आवरली चार्ज करते हैं, डॉलर्स में चार्ज करते हैं, यहां पर आप आईएनआर में पैसे दे रहे हैं, विच इज ओके, आईएनआर में ही देंगे, लेकिन करस्पॉन्डिंग तो नहीं है वो।
हम्म। हम्म।
There is something called purchasing power parity, PPP.
हम्म। हम्म।
तो वो बेसिकली आपके आईएनआर की value vis-a-vis dollar value for example बताता है कि इतना अगर डॉलर आपको यूएस में मिल रहा है और इतना आईएनआर इंडिया में मिल रहा है तो वो इक्विलिब्रियम में है, बराबर है।
हम्म। हम्म।
तो उसकी एक पीपीपी इंडेक्स होता है एक।
हम्म।
तो क्या आप पीपीपी को सेटिस्फाई करके are you sure that you are offering salaries and wages to your people टू the T जो पीपीपी डिफाइन करता है?
हम्म।
पहले तो सवाल ये भी है सबके लिए, ठीक है? अगर वो करता भी है तो देखिए वहां तो आवरली आप चार्ज कर रहे हैं ना प्रोजेक्ट्स में, और यहां पर आप मंथली दे रहे हैं। तो इन सारी, और यही मेरा मतलब है when I से कि इसको सिंगल डायमेंशन में नहीं देखना चाहिए, मेरा यही मतलब है, इतने सारे रिलेटेड एस्पेक्ट्स इसके हैं जिसको डिस्कस करे बिना ये स्टेटमेंट बहुत वीक स्टेटमेंट है।
बिल्कुल। एक इसका एस्पेक्ट और है जो अभी तक हमने एक्सप्लोर नहीं किया, वो है कि जब आदमी इतना ज्यादा रोबोटिक हो जाएगा, इतना काम करेगा, तो कहीं ना कहीं उसका जो मेंटल बैलेंस है, जो mental health है, वो भी अफेक्ट होगी, है ना।
हम्म। बिल्कुल,
एक इंग्लिश में कहावत है, all work and no play makes Jack a dull boy. तो डल तो वो होगा ही, जो उसके physical health इफेक्ट्स आएंगे वो तो आएंगे ही, प्लस मेंटल इफेक्ट जो उसका आएगा, जो वो हो सकता है डिप्रेशन में जाए या वो आ, किसी रेज में कन्वर्ट हो, रोड रेज से लेके डोमेस्टिक जो एक, हाँ, डोमेस्टिक जो वायलेंस होता है उसमें कन्वर्ट होता है।
हम्म। हम्म। और होता है ऐसा, हम्म।
तो उस एस्पेक्ट के बारे में इन्होंने कोई बात नहीं करी जिस पे डिस्कशन होना ज़रूरी है।
हाँ।
कितने ऐसे लोग हैं जो नहीं ले पाते हैं यार प्रेशर ऑफिस का।
हम्म। हाँ।
ऑफिस में बॉसेस जो होते हैं इतने मटीरियलिस्टिक, किसी से कोई मतलब नहीं है, आपकी फैमिली कुछ भी हो रही हो, आपकी personal life में कितनी टेंशन हो, बीमारियां हो, किसी की माँ बीमार है, किसी के बच्चे बीमार हैं, किसी को कहीं स्कूल में कुछ एडमिशन नहीं मिल रहा है उसको लेके टेंशन है, तो मतलब आपको किसी चीज़ से कोई मतलब ही नहीं है, काम करिए बस, काम के अलावा नथिंग एल्स एग्जिस्ट।
हम्म। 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 बिल्कुल।
तो ये एक एक धारणा जो है वो गलत है, और इससे ये होता है कि एक डोमिनो इफेक्ट कहलाता है, जिसमें आप एक चीज की टेंशन जो है वो दूसरी तरफ एक रिपलिंग इफेक्ट बनता है उस चीज का।
हम्म हम्म हम्म। हाँ, हो
तो domino effect, that is the word of the day. तो उस डोमिनो इफेक्ट से हम कैसे बचें, ये किसी ने बताया कि आप जब इतना टाइम काम करेंगे, आपकी काम की फ्रस्ट्रेशन जब दिमाग में ओवरब्लो हो जाएगी, प्रेशर बनाएगी, तो प्रेशर कहाँ निकलेगा, उसका कोई वेंट है?
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। नहीं, बिल्कुल भी नहीं। और उसके लिए फिर वही बात है कि there are people who would want to do that, और उसको आप एज एन ऑप्शन रखिए ना, आप ऑप्शन रखिए और ऑप्शन के साथ साथ उसमें क्या रिवॉर्ड उससे जुड़ा हुआ है वो भी बता दीजिए।
हम्म। हम्म।
And then you see how many people would come forward and take that. लोग काम करेंगे, लोग काम करना चाहते हैं। अच्छा, दूसरी एक और बात है, बहुत से लोग हैं जो अनएम्प्लॉयड हैं।
हम्म।
अनएम्प्लॉयमेंट एक बहुत बड़ा मुद्दा है आज, ठीक है।
हम्म।
आप उनको एम्प्लॉय करने के सोर्सेस क्रिएट कीजिए ना।
हम्म।
आप जिस जगह पर बैठे हुए हैं वहां से you are only you know seconds away to enable those kind of opportunities, जहां पर जो लोग अनएम्प्लॉयड हैं वो भी आ जाएंगे।
हम्म। hmm. हम्म।
आज जो लोग अनएम्प्लॉयड हैं उनकी तो आप आठ घंटे की भी प्रोडक्टिविटी नहीं ले रहे ना, मतलब उनका तो जीरो है प्रोडक्टिविटी, वो वैसे ही सल्क कर रहे हैं अपनी लाइफ में।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इससे अच्छा तो ये होगा कि जो आपके पास वर्कफोर्स ऑलरेडी है उससे आप एक ऑप्टिमल नंबर ऑफ आवर्स काम कराइए, which is anywhere between forty to forty eight hours in a week.
हम्म।
और जो लोग अनएम्प्लॉयड हैं, more opportunities that you create would open those flood gates जहां पर वो लोग भी आएंगे और प्रोडक्टिविटी आपकी वैसे भी इंक्रीज हो जाएगी।
हम्म। हम्म।
तो ultimately there are ways to balance those kind of frequencies जिसके बारे में हमें बात करनी पड़ेगी in the same breath when we say that we have to work in excess of 70, 80, 90, 100 hours.
हम्म। हम्म, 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 बिल्कुल। मेरे एक टीचर ने एक बार कहा था कि you are not the centre of the universe, the universe has multiple centres.
Hmm.
मतलब आप अपने आप को कभी भी ब्रह्मांड का केंद्र नहीं समझ सकते। इस ब्रह्मांड के बहुत सारे केंद्र हैं और आपको उन सारे केंद्रों को साथ लेकर चलना पड़ता है।
हम्म।
आप ये स्टेटमेंट ही देखिए जो उन्होंने अपने इस उसमें इंटरव्यू में दिया है कि भाई मैं सिर्फ उसकी बात सुनूंगा जो मुझसे ज्यादा सक्सेसफुल होगा।
हम्म।
तो अब तुम आयरनी देखो कि वो कहते हैं कि I will only listen to that person who is more successful than me.
हम्म।
तो आप सक्सेस की परिभाषा क्या बताते हैं? पहले तो आप इसी पे आ जाइए।
हम्म।
Success in terms of what?
हम्म।
पैसा या रेवेन्यू या खुशियां, हैप्पीनेस इंडेक्स मार्केट शेयर, या आपके कितने क्रिप्टो आपके पास है, या आपके बैंक में कितना कैश फ्लो है, कितना, कितना लिक्विड आपके पास वो है, या कितनी प्रॉपर्टी है।
हम्म। हम्म। या मार्केट शेयर, नेटवर्थ।
किस तरह से आप सक्सेस को नापते हैं?
हम्म।
मेरे हिसाब से तो देखिए, एक अगर रिक्शा पुलर है और वो अपनी जिंदगी से, अपने काम से खुश है, तो वो सक्सेसफुल है यार, है ना?
हम्म, हम्म।
तो आप सक्सेस को कैसे डिफाइन करते हैं?
हम्म।
आप ये कैसे, क्यों, कब कहते हैं, किस लिए कहते हैं कि मैं अपने से ज्यादा सक्सेसफुल इंसान की ही बात सुनूंगा?
हम्म।
ये तो स्टेटमेंट ही गलत है, क्योंकि आप जिसके बारे में कह रहे हैं, आप जिसके लिए कह रहे हैं कि भाई तुम 70 घंटे काम करो, तुम मतलब तुम एक कोई इंडियन आदमी खड़ा हुआ है, एक इंडियन के लिए वो ये कह रहे हैं, तो मैं तुम्हारी नहीं सुनूंगा क्योंकि तुम अभी सक्सेसफुल नहीं हो।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म,
मैं उसकी सुनूंगा because he is a westerner, ठीक है, एक वेस्टर्न कंट्री में वो बहुत सक्सेसफुल आदमी है, मैं उसकी सुन लूंगा, लेकिन मैं तुम, तुम्हारे लिए स्टेटमेंट बोल रहा हूं, तुम्हारी एक भी नहीं सुनूंगा।
हम्म। हम्म, हम्म,
तो ये स्टेटमेंट ही गलत है
यार। ये वेस्टर्न का ही मैं तुम्हें चलो ब्रेक डाउन करके समझा देता हूं। पहले तो आ, हमको what is that 76 plus years of independence के बाद हमें अभी भी वो जो एक स्लेवरी वाला जो एक सेंस है ना, वो गया नहीं है लोगों में से, है ना।
हम्म।
वेस्टर्नर्स तो कहेंगे ही, चाहेंगे ही कि आप हमेशा लेबर इंटेंसिव मार्केट रहें, क्योंकि ये लो कॉस्ट हब है।
हम्म। हम्म।
India is one of the low cost hubs in South East Asia And there are others, right.
hmm.
तो वेस्टर्नर्स तो हमेशा चाहेंगे कि इंडिया में ऐसा काम हो।
हम्म।
सबको पता है इंडियन लोग जो हैं वो बहुत मेहनती होते हैं, वो घड़ी की तरफ नजर नहीं डालते जनरली।
हम्म। हम्म।
जब when it comes to delivering projects and stuff, Indians are the first ones who are counted upon in those kind of projects.
हम्म।
तो वो तो आपके स्टेटमेंट को सराहेंगे ही कि अभी तक मुझे वो 48 घंटे, 50, 55 घंटे दे रहा था, 60 दे रहा था, अब इन्होंने 70 का एक नया बेंचमार्क सेट कर दिया, तो मेरे लिए तो अच्छा ही है।
हम्म। हम्म।
वो तो यही सोचेगा ना।
हम्म,
वेस्टर्नर्स आपके क्लाइंट्स हैं, वही तो फ्रेंड्स हैं आपके, या आपके पीयर्स हैं जो दूसरे इंडस्ट्री पीयर्स हैं, दूसरी कंपनीज चला रहे हैं वो हैं, है ना, या उन लेवल्स पे हैं वो जिसकी मैंने बात करी।
हम्म।
तो they would want that you keep on slogging, which I don't think is the right way.
hmm.
अगर आपको देश का भला करना है तो I think this is the very point that you should address, leaving everything else behind, कि इंडियंस जो हैं वो प्रोडक्टिविटी पे बात करें, वो नंबर ऑफ आवर्स पे बात ना करें।
हम्म। hmm. hmm. हम्म। हम्म।
यूरोप में कल्चर मैं आपको बता देता हूं, मैंने यूरोपियन क्लाइंट्स के साथ भी काम करा हुआ, मेरी टीम्स भी रही हैं यूरोप में।
हम्म।
यूरोप में कल्चर ये है, five o'clock on the dot and the laptops will be shut.
hmm. hmm. Hmm.
You cannot call them on their phones after 5 p.m., barring in a few cases, of course, लेकिन that will also be less than welcome.
हम्म।
वो जो कॉल आपके होंगे जो आप पांच बजे के बाद कर रहे हैं, those would not be welcome.
हम्म।
ये वहां का कल्चर है।
हम्म।
फ्राइडे अगर 5 पीएम आपने अपना लैपटॉप बंद कर दिया, आप होंगे मेरे बॉस, आप होंगे मेरे सुपर बॉस, मेरे पास होंगे डिलीवरेबल्स, मैंने अपने डिलीवरेबल्स का स्टेटस आपको 459 पे रिपोर्ट कर दिया है, सेंड कर दिया है, we will talk on Monday 9 AM.
हम्म। हम्म।
और मंडे 9 एएम वो आ जाएगा, वो बात सही है, वो वहां लेट नहीं होंगे।
हम्म। हम्म।
तो वो उस तरीके का कल्चर है। अगर आप वेस्टर्न कल्चर के एग्जाम्पल्स दे रहे हैं ना, तो वहां पर टाइम से शुरू होती है चीजें और टाइम पे खत्म होती है, और उस टाइम के बीच में it is no nonsense for the most part.
हम्म। हम्म।
तो आप वैसा कल्चर बनाइए and you know hold people on the highest standards, hold them against you know their their fluff, hold them against their slack.
Hmm.
Accountability आप सेट करिए, प्रोडक्टिविटी के मैट्रिक्स बनाइए।
हम्म।
तो वहां तो आप उस तरीके के कल्चर को बनाकर और प्रोडक्टिविटी की और फिर इकोनॉमी को बढ़ाने की, देश को आगे बढ़ाने की बात जो है वो सही सेंस में कर रहे होते हैं।
हम्म।
लेकिन जब आप इन सारे एस्पेक्ट्स को इग्नोर करके सिर्फ नंबर ऑफ आवर्स पे फोकस करते हैं, तो ये आपको एक्सप्लेन करना पड़ेगा।
हम्म।
देखिए मूर्ति साहब की जहां तक बात है, बहुत ही रिस्पॉन्सिबल आदमी है, कितना कुछ उन्होंने हमारे लिए किया है, तो किसी भी you know तरीके से हम उनको क्रिटिसाइज नहीं कर रहे हैं पर्सनली, लेकिन एक सवाल जरूर पैदा होता है कि इसकी क्लैरिफिकेशन क्या है, किसके लिए है, you know कौन से ऐसे लोग हैं जो इसको कर सकते हैं, उनके लिए इसमें क्या है, उनकी mental health का क्या।
हम्म। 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 हम्म,
अगर कोई कोई अपना पैशन फॉलो करना चाहता है, फॉर एग्जाम्पल मैं एक स्विमिंग क्लासेस ज्वाइन करना चाहता हूं फॉर एग्जाम्पल, आप गिटार क्लासेस ज्वाइन करना चाहते हैं, आप जिम जाना चाहते हैं, ठीक है, अरे मैं अपने घर की ग्रोसरीज लेने जाना चाहता हूं, जाना पड़ेगा मुझे।
हम्म। अरे जिम ही जाना चाहते हम्म। हम्म। हम्म।
भाई आप प्रिविलेज्ड होंगे, आपके आ जाती होंगी, मुझे ग्रोसरीज से लेके घर के सामान से लेके सारी चीजें लानी है, मुझे अपने बच्चों को पार्क में घुमाने ले जाना है, तो क्या मैं am I going out of my rights to ask for that?
हम्म। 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 hmm.
Is that asking for too much? क्या उसका मतलब सेंस है?
हम्म।
और वो भी उसमें भी हम प्रोडक्टिविटी की बात नहीं कर रहे हैं, देखिए हम सिर्फ नंबर ऑफ आवर्स की बात कर रहे हैं।
हम्म। हम्म, हम्म।
भाई एक इंसान पांच घंटे में भी वो प्रोडक्टिविटी ला सकता है जो दूसरा दस में नहीं ला सकता। तो आप अपने सिस्टम्स ऐसे बनाइए ना जहां पर उनकी परफॉर्मेंस मैनेजमेंट जो है वो उस तरीके से हो रही है। उसके बाद आप स्ट्रिक्ट लॉज लाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं। स्ट्रिक्ट लॉज लाइए, लॉज इन द सेंस मतलब कंपनी के रूल्स जो हैं, वो लाइए, और अगर वो बंदा परफॉर्म नहीं कर रहा है, you know by all means show them the door.
हम्म। हाँ नहीं, क्वेश्चन ये भी अभिषेक पूछना चाहिए हमको कि अपनी कंपनी में खुद infosys में ये मतलब इनका खुद का क्या अंदाजा है कि कितने लोग चौदह घंटे से ज्यादा काम करते हैं?
हम्म। हम्म, हम्म।
क्या इन्होंने चॉइस दी है लोगों को चौदह घंटे से ज्यादा क्या आप infosys में काम करें, या मैंडेटरी बना दिया है ऑलरेडी?
हम्म। हम्म।
तो अपनी कंट्री में, इंडिया में तो ये कह रहे हैं कि सब लोगों को ये मतलब एक तरह से रूल फॉलो करना चाहिए, लेकिन अपनी खुद की कंपनी में क्या ये इस तरह का इन्होंने एनवायरनमेंट क्रिएट किया है?
हम्म। हम्म। हम्म।
और अगर किया है तो कितने लोग इसको मानते हैं? क्या परसेंटेज है उन लोगों की जो चौदह घंटे से ज्यादा काम करते हैं या चौदह घंटे तक करते
और उसमें से भी जो लोग मानते भी हैं वो खुश कितने हैं?
हम्म। हम्म।
Are they content within themselves? Are they happy about putting in those number of hours?
hmm. हम्म।
तो क्या उसकी भी कोई मैट्रिक्स है?
हम्म।
एम्प्लॉय सेटिस्फैक्शन, हमने पिछले कुछ वीडियोस में कस्टमर सेटिस्फैक्शन की बात करी है, और जो लोग प्राइवेट जॉब्स करते हैं, कॉर्पोरेट्स में हैं, वो जानते हैं कि आपके एम्प्लॉइज भी आपके कस्टमर्स होते हैं, इंटरनल कस्टमर्स होते हैं, एम्प्लॉय सेटिस्फैक्शन सर्वेज होते हैं, एचआर का बड़ा इंपॉर्टेंट ये एलिमेंट होता है।
हम्म।
तो उनकी बात कौन करेगा?
हम्म।
अगर वो लोग कर भी रहे हैं चौदह, पंद्रह, अठारह घंटे काम, तो क्या उनसे आपने बात करी है कभी?
हम्म।
क्या उनके आपने इनपुट्स लिए हैं कि are they happy about it?
हम्म।
कहीं ऐसा तो नहीं है कि वो किसी मजबूरी में अभी तो कर रहे हैं because boss का प्रेशर है या लीडरशिप का प्रेशर है, लेकिन साथ-साथ उनके रेज्यूमेज अपडेटेड हैं पोर्टल्स पे in order to seek another job, कहीं वो चीज तो नहीं है।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। बिल्कुल।
तो वो सारी चीजें देखो बहुत मैटर करती हैं।
और ये भी देखो होता है कि एक इंसान जब सक्सेस की सीढ़ियां चढ़ता है सालों साल, ये तीस साल का उन्होंने सफर अपना बताया कि जहां पे फ्रॉम वेरी हम्बल बिगनिंग्स वो एक सक्सेस का लैडर चढ़े और चढ़ते ही चले गए और Infosys became what it is now.
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इतनी ऊंचाई से जब आप नीचे देखते हैं जमीन पे, तो आपको सब हरा हरा ही दिखता है कि हाँ ठीक है, ग्रीन पैस्चर्स हैं और देखो हरियाली है, लेकिन जमीनी लेवल पे वो जो इंसान है जो काम कर रहा है, क्या वो खुश है?
हम्म। बिल्कुल। हम्म, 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 हम्म।
वो नहीं है? उसकी प्रॉब्लम्स क्या हैं?
हम्म।
चौदह घंटे आपने कह दिया, लेकिन प्रोडक्टिविटी के मैटर में वो कितना केपेबल है, केपेबल भी है क्या वो?
हम्म।
क्या उसको ट्रेनिंग मिली है चौदह घंटे काम करने के लिए?
हम्म।
और चौदह घंटे काम करने के कर, करेगा अगर वो इंसान, तो उसकी कॉस्ट उसे क्या पे करनी पड़ेगी? या आपने क्या ऊपर से देखा है नीचे?
हम्म, हम्म,
तो कभी-कभी ये होता है कि ये लोग इतने जब सक्सेसफुल हो जाते हैं, इतनी ऊंचाई पे पहुंच जाते हैं, तो नीचे का लेवल इनको थोड़ा सा धुंधला हो जाता है और ये चीजें अज्यूम कर लेते हैं कि हमने तो ये सोच लिया, हम ये कर रहे हैं तो हर कोई करेगा।
धुंधला दिखता है। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म,
मैं जिस तरह से जिंदगी चलाता हूं, मैं अगर सुबह जिम जाता हूं तो मेरा मानना है हर कोई नहीं जा सकता है यार जिम।
हम्म, हम्म।
सुबह सुबह जिम जाना लोगों की प्रायोरिटी में क्या मतलब जिंदगी में ही नहीं है किसी कॉलम में, है ना।
हम्म हम्म
तो मैं ठीक है एनकरेज कर सकता हूं लोगों को जाओ, लेकिन मैं ये नहीं कहूंगा कि हाँ इस देश को अगर बढ़ाना हो आगे तो आपको जिम जाना पड़ेगा, जरूरी नहीं है।
हम्म हम्म बिल्कुल।
कोई अगर किसान है, वो उसने उस फार्मर ने अपने फार्म पे अपने खेत पर टाइम दिया, उसका वर्कआउट उसी से हो गया, है ना।
हम्म बिल्कुल।
तो मैं ये अज्यूम क्यों करूं कि जो जिम जाएगा तभी ये देश आगे बढ़ेगा या सत्तर घंटे कोई काम करेगा तभी ये देश आगे बढ़ेगा। ये एक बहुत ब्रॉड स्टेटमेंट हो गया।
हम्म नहीं, उसके अलावा देखो, जब हम इतना ज्यादा काम करते हैं, ठीक है, तो आपके दिमाग में अलग अलग तरीके के थॉट्स जो हैं वो फॉर्म हो जाते हैं एज ओपिनियंस, एंड then वो उस पर आप चलते हैं, वो आपकी विचारधारा बन जाती है बेसिकली।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो एक जो विचारधारा है वो एग्जिस्ट करती है डिंक, जो नहीं जानते उनके लिए बता दूं, so this is double income no kids. और आजकल इस तरीके के बहुत सारे कपल्स हैं जो दोनों ही हस्बैंड वाइफ जो हैं वो अर्निंग है, लेकिन ना बच्चे उनके हैं और ना ही वो चाहते हैं कि बच्चे हों।
हम्म,
और उसमें भी एक तबका ऐसा होता है जो इसीलिए ऐसा नहीं चाहता because उनके पास टाइम ही नहीं है, that they are so engrossed with what they are doing that they do not want to have kids, and therefore a possibility of, you know, cutting down on time, their own time, जो भी वो काम कर रहे हैं, क्योंकि देखो उन्होंने अपने काम से इतना आइडेंटिफाई कर लिया है और काम से बच के जो भी थोड़ा बहुत समय है वो आपस में बांटना चाहते हैं, घूमना फिरना चाहते हैं।
hmm, हम्म,
बच्चे बिकम्स अ रिस्पॉन्सिबिलिटी।
हम्म।
इससे भी पहले देखिए,
दे बिकम अ हर्डल उनके लिए।
बिल्कुल इन सम केसेस, मतलब as as crude as it sounds, इससे भी पहले क्या होता है, कई लोग ऐसे हैं जो अपने अर्ली ट्वेंटीज में हैं, जिन्होंने अभी काम करना शुरू किया है, you know entry level दो चार साल का एक्सपीरियंस है, और खासतौर पे इन्हीं लोगों के लिए मूर्ति साहब कहते पाए जा रहे हैं कि यूथ को आगे बढ़ना चाहिए, शुरू में करियर में फोकस करना चाहिए, ज्यादा काम करें, पैसे की इतनी वो ना करें, एंड सो ऑन।
हम्म,
तो अल्टीमेटली ऐसा आदमी, ऐसा बच्चा बीस बाईस पच्चीस साल का, उसके पास और किसी चीज के लिए टाइम नहीं है।
हम्म,
तो एक सेंस ऑफ गिल्ट आता है कि अगर मैं शादी कर लूं तो फैमिली हो जाएगी, फैमिली होगी तो मुझे भाई वहां भी टाइम देना पड़ेगा, फिर घूमने भी जाना है, शॉपिंग भी जाना है, ग्रोसरी भी करनी है, घर भी बनाना है, एक्स भी करना है, वाई भी करना है, जी भी करना है।
हम्म, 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 हम्म,
तो इन सारी चीजों के चलते मतलब वो एक सेंस ऑफ गिल्ट फॉर्म होता है, and then they decide not to marry. There are a lot of people I know who not married for this reason, because they say this one thing, मेरे पास टाइम ही नहीं है इतनी सब चीजों के लिए, मैं बहुत बिजी हूं, मुझे अपना करियर सेट करना है।
hmm,
तो वो उस मोड में चले जाते हैं और ना ही तो फिर शादियां हो रही हैं।
हम्म,
अब वहां तक तो ठीक है, and this is no judgement against people who are not getting married और not getting kids, but problem होती है जब आप फोर्टीज में एंटर करते हैं, तो वहां पर you find yourself alone, क्योंकि ना आपके पास फैमिली होती है, ना आपके पास फ्रेंड्स होते हैं, and so on and so forth.
hmm, हम्म,
तो वहां मैं मानता हूं कि ये बहुत कॉन्शियसली सोचना पड़ेगा हमें कि अगर हम प्रेरित कर रहे हैं लोगों को ऐसे काम करने के लिए, there has to be a ring fence approach, जिसमें कि आप तय कर सकते हैं कि हाँ ये एक पर्टिकुलर प्रोजेक्ट है, इसके लिए इतने टाइम तक ही आपसे थोड़ा एक्स्ट्रा कंट्रीब्यूशन चाहिए, एंड बट वेट, ये भी आपका रिवॉर्ड भी इसके साथ एसोसिएटेड है, एंड इवन आफ्टर that वो चॉइस उनको ऑफर करनी चाहिए, उनसे पूछना चाहिए। तो मैं तो यही कह सकता हूं कि ब्लाइंडली किसी कंट्री को फॉलो करें या उसको पीछे पछाड़ना है हमें, है ना, चाइना में ये चल रहा है, हमें चाइना को पीछे करना है।
हम्म।
चाइना में 996 चलता है, 9 A M to 9 P M, 6 days a week, ठीक है।
हम्म। हम्म।
अब हम इतना देख लेते हैं और उसकी प्रोडक्टिविटी की बात करते हैं और उसको रेप्लिकेट करने के लिए अपनी कंट्री में बात करते हैं, लेकिन हम ये भूल जाते हैं कि वहां कितने प्रोटेस्ट चल रहे हैं इसके पीछे, that people are not happy with this, तो उसकी बात कौन करेगा?
हम्म। हम्म। हम्म।
तो आप एक हेडिंग उठा लेते हैं, लेकिन उसके बाकी बुलेट्स या बाकी उसके डिटेल जो पॉइंट्स हैं, You know, वो अगर डिस्कस नहीं करते हैं तो ये एक ठीक अप्रोच मैं नहीं मानता हूं।
हम्म।
तो अल्टीमेटली कुछ लोगों के लिए ये काम कर सकता है, जिन लोगों के लिए करेगा उनको इसकी कॉस्ट मालूम होनी चाहिए और बाकी लोगों को अवेयर होना चाहिए कि वो अगर ऐसा कुछ साइन अप कर रहे हैं तो what is in it for them.
हम्म। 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 तो एक काम मैं आपको बताता हूं, चाइना हैप्पीनेस इंडेक्स में कहां चल रहा है ये आप सर्च करिए और हमें कमेंट बॉक्स में नीचे बताइए। कहा जाता है two wrongs can not make one right. आपसे अगर एक गलती हुई तो आप एक और गलती करके उस पहली वाली गलती को छुपा नहीं सकते। जब narayanmurthy जी ने ये कहा कि 70 घंटे इंडियंस को काम करना चाहिए, तो उसको जस्टिफाई करने के लिए अभी कुछ ही दिन पहले उन्होंने एक और interview दिया जिसमें उन्होंने और उनकी वाइफ ने उस स्टेटमेंट को जस्टिफाई किया, और जो आज हमने आंकलन किया उसके हिसाब से दोनों ही स्टेटमेंट क्वेश्चनेबल हैं, बल्कि दोनों ही स्टेटमेंट इनकम्प्लीट हैं। तो मेरी रिक्वेस्ट यही है narayanmurthy जी से कि वो एक बार इस स्टेटमेंट को पूरा करें और ये भी बताएं कि लोगों के लिए रिवॉर्ड क्या है अगर वो 70 घंटे काम करते हैं। हम अपने डिस्कशंस में काफी बार बात करते हैं डोपामिन का। डोपामिन एक वो न्यूरोट्रांसमीटर होता है जो हमें मोटिवेट करता है लाइफ में। तो उन्होंने ये तो बता दिया कि इंसान को 70 घंटे काम करना चाहिए, लेकिन उसके रिटर्न में उसको मिल क्या रहा है, क्या रिवॉर्ड मिलेगा, ये भी बताना बहुत जरूरी है।
तो दुनिया जा रही है 4 डे वर्क वीक पर, जहां पर 10 घंटे 4 दिन के लिए अगर कंपनीज मांग भी रही हैं तो उसके बदले में आपको एक पूरा दिन वो फ्री दे रही हैं। यानी कि मंडे से थर्सडे फॉर एग्जांपल अगर आप काम करते हैं 10 घंटे तो फ्राइडे आपको फ्री मिलता है और ऑफकोर्स सैटरडे संडे तो मिलता ही है। तो 4 दिन आपने काम किया, 3 दिन आपके उन सभी कामों के लिए, अपने पर्सनल टाइम के लिए, फैमिली टाइम के लिए, हॉबीज के लिए, पैशंस के लिए, जो भी आप करना चाहें, आपके mental health और वर्क लाइफ बैलेंस को सपोर्ट करते हुए वो सारी इकोनॉमीज आपको देती हैं। लेकिन क्या हम 70 घंटे का ये एक नया ट्रेंड जो चलाने जा रहे हैं, क्या ये वर्क लाइफ बैलेंस को इंश्योर कर सकता है?
क्या ये किसी भी तरह से आपकी सोशल नीड्स को मीट कर सकता है? क्या इसके थ्रू आप एक अच्छे पेरेंट बन सकते हैं? Can you identify as a good husband? Can you identify as a good wife? Can you identify as good you know sons और डॉटर्स? तो ये सवाल हमें खुद से पूछना पड़ेगा। और इन सबसे ऊपर, if there is one thing that take precedence over everything we discuss today, that is your physical health. Along with mental health, physical health भी बहुत इंपॉर्टेंट है और हम इस चैनल पे फिजिकल और mental health दोनों के ही एडवोकेट्स हैं। तो क्या आप अपनी physical health को ताक पे रख के, स्टेक पे रख के, लाइन पे लगा के अगर कोई फाइनेंशियल गोल अचीव कर भी लेते हैं, would that be worth it? Is the question I leave you today with, जिसका जवाब आप हमें दीजिए कमेंट्स में, हम करेंगे उसका इंतजार। And until the next video, keep watching the 2.0 podcast.